Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे ही होंगे। तो आज मैं आपको एक कहानी सुनाऊंगी, जीसस का जन्म कैसे हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले मेरी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा देना और शेयर करना तो भूलना ही मत और कमेंट में बताना वीडियो कैसी लगी। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत समय पहले की बात है, परमेश्वर ने स्वर्गदूत गैब्रियल को एक युवती के पास भेजा जो उत्तरी शहर नासरत में रहती थी। वो लड़की थी मरियम, जो बहुत दयालु और गुणी थी और जो शिव की संगनी थी। वह स्वर्गदूत को देखकर बहुत हैरान हो जाती है। वह समझ नहीं पा रही थी कि, कि परी का क्या मतलब है। परी बोलती है, डरो मत, भगवान आपसे बहुत प्रसन्न है और आपके साथ है। उन्होंने आपको एक बहुत ही विशेष कार्य के लिए चुना है। वह आपके घर में एक बीज बोएंगे जो एक पवित्र बच्चा बनने के लिए बढ़ेगा और आप उसे यीशु का नाम देंगे। वो होगा भगवान का अपना बेटा और उसका राज्य कभी खत्म नहीं होगा। मैरी पहली बार में बहुत डर गई थी, लेकिन उसने भगवान पर पूरी तरह भरोसा किया। वह बोली, मैं प्रभु की सेवा करने के लिए ही जीती हूँ। उनकी इच्छा मेरी आज्ञा है, लेकिन मेरी शादी अभी नहीं हुई है। क्या ऐसा होना संभव भी है? स्वर्गदूत बोले, सभी का मानना था कि आपकी चचेरी बहन की गर्भवती होने की उम्र अब नहीं रही, लेकिन जल्दी उनका भी एक बच्चा होगा जिसे परमेश्वर ने चुना था यीशु के लिए रास्ता तैयार करने के लिए। यह कहकर वह गायब हो गए। मेरी ने अपने परिवार और दोस्तों को अलविदा कहा और अपनी चचेरी बहन एलिजाबेथ के पति जकरिया से मिलने गई। एलिजाबेथ उसको देखकर बहुत खुश हुई। वह जानती थी कि मरियम को ईश्वर ने अपने बेटे की मां बनने के लिए चुना था। एक स्वर्गदूत ने जकरिया को पहले ही बता दिया था, था कि एलिजाबेथ का एक बच्चा होगा जो यीशु का स्वागत करने के लिए लोगों को तैयार करेगा। मैरी एलिजाबेथ के साथ तीन महीने तक रही और फिर अपने घर लौट आई। यूसुफ चिंतित था जब उसे पता चला कि मैरी उनकी शादी से पहले एक बच्चे की उम्मीद कर रही थी। वह सोच ही रहा था कि क्या उसे इस शादी को तोड़ देना चाहिए।
फिर उसे एक स्वर्गदूत उसे अपने सपने में दिखाई दिया और उसने बोला, मरियम को पत्नी के रूप में स्वीकारने से मत डरो। वह यीशु उनके पुत्र की माँ बनने के लिए चुनी गई हैं। बच्चे का नाम यीशु रखा जाएगा, जिसका मतलब है उद्धारकर्ता, क्योंकि वह लोगों को बचाने के लिए आएगा। जब यूसुफ उठा तो उसने वही किया जो उसे स्वर्गदूत ने बताया था और मैरी को पत्नी के रूप में स्वीकार किया। उस समय मैरी और यूसुफ जिस भूमि में रहते थे वह रोमन साम्राज्य का हिस्सा था। रोमन सम्राट सभी लोगों की एक सूची रखना चाहता था, यह सुनिश्चित करने के लिए कि उन्होंने अपने करों का भुगतान किया है या नहीं। उसने आदेश दिया कि सभी लोग अपने शहर में लौटें जहां उनके परिवार मूल रूप से रहते थे और एक जनगणना के लिए अपने नाम दर्ज करें। मरियम और यूसुफ ने नाज़रेत से बेथलहम तक सत्तर मील लंबी दूरी तय की, क्योंकि यूसुफ का परिवार वहीं से आया था। कुछ लोग भाग्यशाली थे कि यात्रा के दौरान आवश्यक सामान ले जाने के लिए गधों का इस्तेमाल करें, लेकिन कुछ लोगों ने चलकर सफ़र तय किया। यूसुफ और मरियम भी चले, हालाँकि उन्होंने बहुत धीरे धीरे यात्रा की क्योंकि मरियम का बच्चा जल्द ही पैदा होने वाला था। लगभग एक हफ्ते के बाद वे आखिरकार पहुँच ही गए। मरियम बहुत थकी हुई थी। यूसुफ रहने के लिए जगह तलाशने लगा। उसने एक आदमी से पूछा जो पास घर में रहता था। यूसुफ ने उस आदमी से कहा, हम जनगणना में गिने जाने के लिए बेथलहम आए हैं और हम रात को आराम करने के लिए जगह की तलाश कर रहे हैं। उस आदमी ने बोला, क्षमा करें, हमारे सभी कमरे पहले से ही भरे हैं। यूसुफ एक कमरे की तलाश करते रहे, लेकिन सभी भरे हुए थे। अंत में एक मकान मालिक को मरियम की हालत देखकर दया आ गई, पर उसके पास भी कोई कमरा नहीं था। लेकिन उसने उन्हें एक गौशाला में रहने का प्रस्ताव किया। वह दोनों ही गौशाला में चले गए। देर रात हो गई। मरियम का बच्चा पैदा हो गया। मरियम ने अपने बच्चे को बाहों में पकड़ लिया, पर मरियम को उसके बच्चे को लिटाने के लिए कोई जगह नहीं थी। इसलिए मरियम ने उसे नरम सूखी घास जो जानवरों के खाने के लिए रखी हुई थी, उस पर अपने बच्चे को रख दिया। यूसुफ और मरियम ने बच्चे का नाम यीशु ही रखा।
उसी रात मेथालम के एक अगले हिस्से में दो लोग थे जो अपनी भेड़ बकरियां संभाल रहे थे। अचानक एक शानदार रोशनी ने आकाश को जला दिया और उन्हें एक स्वर्गदूत दिखाई दिया। तभी उनमें से एक आदमी ने बोला, क्या है वो? मैंने पहले कभी ऐसा कुछ नहीं देखा। दूसरे आदमी ने बोला, छिप जाओ। तो पहले वाले आदमी ने बोला, नहीं, ठहरो, परी हमें कुछ बताना चाहती है। परी बोलती है, डरो मत, मैं यहाँ एक महान और आनंदपूर्ण घटना की घोषणा करने आई हूँ। मेथालम में एक उद्धारकर्ता पैदा हुआ है जो राजा होगा। जाओ और उसकी तलाश करो, वह किसी गौर से हाल में लिपटा होगा। और ये बोलकर परी गायब हो जाती है। तो पहला आदमी बोलता है, हमें जाना है बेथालम। दूसरा आदमी बोलता है, हाँ, हमें उस उद्धारकर्ता को देखना होगा जो पैदा हुआ है अभी अभी। पर कैसे, क्या हम उसे ढूंढ लेंगे? तो दूसरा आदमी बोलता है, जब परी ने हमें उसके बारे में बताया है तो मुझे यकीन है कि हम उसे ढूंढ ही लेंगे। वह दोनों उस बच्चे को ढूंढने के लिए चल पड़ते हैं। कुछ समय खोजने के बाद उन्हें वह बच्चा आखिरकार मिल ही जाता है, जहाँ मरियम और यूसुफ शिशु जीसस के साथ रह रहे थे। और जीसस को देखते ही वह पूजा करने के लिए अपने घुटनों पर गिर गए। उन्होंने सभी को बताया कि स्वर्गदूत ने क्या कहा और कहानी सुनकर हर कोई हैरान रह गया। वहीं कहीं बहुत दूर कुछ होशियार लोग थे। उन्होंने पुराने लेखनों को पढ़ रखा था और जानते थे कि जब एक महान राजा का जन्म होगा, नया तारा दिखाई देगा और उन होशियार लोगों को वह तारा दिख गया। फिर सभी पुरुषों ने मेथालम के ओर बढ़ते हुए तारे का पीछा किया। वह तारा वहां जाके रुका जहां यीशु ने जन्म लिया था। यीशु तक पहुंचकर वह लोग बहुत खुश थे। उन्होंने उनके सामने सोने, लोबान जैसे उपहार रख दिए और उनकी पूजा करने लगे। यह थी यीशु के जन्म की अद्भुत कहानी। धन्यवाद। अब हम आपको मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और हाँ, बेल आइकन दबाना मत भूलना और शेयर भी कर देना और कमेंट में बताना हमारी वीडियो कैसी लगी। अब हम आपको मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए मैरी क्रिसमस, बाय बाय।